जो लोग गुटखा खाते हैं, अगर वो ये सोच लें कि मैं जो कुछ खाता हूँ वो भगवान को समर्पित करता हूँ, तो फिर वो गुटखा खाएगा, सिगरेट पिएगा, शराब पिएगा। भाई मैं जो चढ़ाता हूँ ये भगवान को समर्पण, ये मैं नहीं खाता हूँ, मेरे भीतर जो भगवान बैठा है मैं उसको समर्पण कर रहा हूँ। भाव ही बदल जाएंगे, मन की दशाएं ही हमारी बदल जाएंगे। तीसरा काम, तीसरी आदत जोड़ने के लिए कह रहा हूं, और वो है इमोशनल। पहली कौन सी बताई मैंने? फिजिकल, दूसरी मेंटल, और अब तीसरी बता रहा हूं इमोशनल, भावनात्मक रूप से, दिल से जो हमारे भीतर अच्छा मैन बनाए हमें, उसके लिए जरूरी है इमोशनल। सुबह उठ करके पहला काम करो, अपने माता पिता को सुबह उठ करके प्रणाम करने की आदत डालो। ये इमोशनल, भावनात्मक रूप से हम एक अच्छे इंसान बन रहे हैं। हमारी भावनाएं दिव्य कैसे हो पाएंगी? तो मैं पहला काम बताऊंगा, सुबह उठकर क्या करो, माता पिता को प्रणाम करो। माँ बाप तो हमारे लिए सूरज और चांद की तरह होते हैं, वो है तो उजाला है, वो नहीं है तो अंधेरा है। मां उस बैंक की तरह होती है जिसमें हम अपनी सारी भावनाएं, दुख जमा करवा सकते हैं, और पिता उस क्रेडिट कार्ड की तरह होता है जिसके पास बैलेंस ना हो तब भी वो हमारे सपने पूरे कर सकता है। अजीज भी वो ही है, नसीब भी वो ही है। अजीज भी वो ही है और नसीब भी वो ही है। दुनिया की इस भीड़ में सबसे करीब भी वो ही है। कौन हमारा कितना है ये नहीं पता, पर हमारा तो खुदा भी वो है और हमारी तकदीर भी वो ही है। जिनके कारण हमारे जीवन की खुशियां जुड़ी हुई है, उन्हें सुबह उठ करके पांव छूकर प्रणाम करते ही इमोशनली हमारे भीतर एक अच्छा परिवर्तन आता है, दुआएं हमें मिलती है और भावनात्मक रूप से माता पिता के दिल में हमारे लिए अच्छी जगह बनती है और माता पिता के दिल में हमारे लिए आशीर्वाद अपने आप प्रसारित होने शुरू हो जाते हैं। केवल छोटा सा काम है, एक सेकंड की छोटी सी आदत है। गए, मम्मी के पांव छू के प्रणाम किया, पापा के पांव छू करके प्रणाम किया। प्रणाम करने में कितना समय लगता है? बेटा आप खड़े हो तो, बेटा आप खड़े हो, हाँ छोटा सा बच्चा, चलिए खड़े हो बेटा, चलो इधर आओ। अब जरा बताओ कि अगर हम सुबह उठ करके दादा दादी और मम्मी पापा के पांव छूने जाएंगे, उसमें कितना समय लगता है? टाइम कितना लगता है इसमें? प्रणाम करने में कितना टाइम लगता है?
Zero minute. Very good, छोरा तो होशियार है, बोले जीरो मिनट हैं, बोले पांव छूकर प्रणाम करने में कितना लग रहा है टाइम? जीरो मिनट। पर आपको बता दूं, ये एक गुड हैबिट जिसके लिए समय लग रहा है हमारा जीरो मिनट, पर ये गुड हैबिट हमारे इमोशनल, हमारी भावनाओं को निर्मल बनाने में हमारी बहुत बड़ी मदद कर सकता है। इससे हमारी इमेज अच्छी बनती है। माता पिता को प्रणाम करोगे, इमेज अच्छी बनेगी, विनम्रता से दिन की शुरुआत होगी, विनय भाव के साथ दिन की शुरुआत होगी, दुआओं के साथ दिन की शुरुआत होगी। एक पॉजिटिव, हम्म, एक पॉजिटिव हमारे हाथों पर, हमारे माथे पर, सिर पर जो हाथ आए हैं वो पॉजिटिव हैंड हमारे माथों पर आ गए हैं। अब बताओ भाई साहब, जो चीज इतनी अच्छी हो सकती है उस गुड हैबिट को हम अपने जीवन में क्यों ना डालें? हम्म, ओके, क्या करना चाहिए सुबह डेली? मम्मी पापा को प्रणाम, गुड मॉर्निंग, ओके है। चलो हाथ जोड़ो और बोलो, मैं सबसे निवेदन करता हूं। बोलो, मैं सबसे निवेदन करता हूं। थोड़ा जोर से बोलो ना,
मैं सबसे निवेदन
थोड़ा और जोर से बोलो, थोड़ा और जोर से बोलो, हैं, थोड़ा पास में आके बोलो, माइक के पास बोलो
मैं सबसे निवेदन करता हूँ
कि सभी लोग सुबह उठकर मम्मी पापा के
कि सभी लोग सुबह उठकर मम्मी पापा के पाँव छूकर प्रणाम करें।
पांव छूकर प्रणाम करें, ये मेरी प्रार्थना है।
ये मेरी प्रार्थना।
Thank you, thank you, thank you, very good बेटा। ये रिक्वेस्ट है एक बच्चे की जो हमसे, ये रिक्वेस्ट है एक बच्चे की जो हमें ये अनुरोध कर रहा है कि हमें सुबह उठकर ये गुड हैबिट अपने जीवन में जरूर डालनी चाहिए, इमोशनली हम इससे बेहतर होंगे। नंबर दो, क्या करो सुबह उठकर? अगर आपके ऊपर भी चले गए मम्मी पापा किसी के, तो भी मैं कहूंगा उनकी तस्वीर के सामने जाओ, घुटने टिकाओ और अपने नमन समर्पित कर दो। जो आदमी माँ बाप के आगे घुटने टिका देता है उसे जिंदगी में फिर किसी के आगे घुटने टिकाने की जरूरत ही नहीं पड़ती है। मैंने कभी कुरान शरीफ की एक बात कहूंगा, जब पूछा गया मोहम्मद साहब से कि जन्नत कहाँ है, तो जवाब मिला माँ के कदमों में ही मेरा जन्नत है। ये है जीवन का स्वर्ग, अर्थात एक ऐसा जीवन जियो जो जीवन हमें गुड हैबिट का मालिक बना रहा है। तो इमोशनली अपने आप को पॉजिटिव बनाने का तरीका है माता पिता को प्रणाम करो। पुरानी कभी घटना पड़ी थी, एक पिता ने मरने से पहले अपने बच्चे को कहा था कि बेटा, तुम मेरी बहुत इज्जत करते हो, मैं एक ईमानदार व्यक्ति रहा हूं, प्रामाणिक व्यक्ति रहा हूं, मैंने कभी कोई चोरी जारी नहीं की, इसलिए मैं बहुत पैसा तो नहीं कमा पाया, पर बेटा तूने जिंदगी भर मेरी इज्जत की है और अपने हर दिन की शुरुआत तूने मेरे पांव छूकर प्रणाम करके ही अपने दिन की शुरुआत की है। बेटा अब मेरा शरीर तो पूरा हो गया, मैं अपने पार्थिव शरीर का त्याग कर रहा हूं, पर जाते जाते तुझे आशीर्वाद देकर जाता हूं, बेटा तू सुखी रहना, मैं दुआ देकर जाता हूं। एक पिता अपने पुत्र को यह वरदान देकर के जाता है कि तू जिसे छुएगा वो हर चीज सोना बन जाएगी। बेटे ने अपने पिता के कदम चूमे, प्रणाम किया और कहा कि पापा जी, मेरा जीवन आपकी बदौलत है, आपने जो चाहे जैसा आप मुझे देना चाहें दीजिए, आप जो कहेंगे मेरे लिए आशीर्वाद है। पिताजी तो गुजर गए, पर बेटे के लिए वो आशीर्वाद इतने फलदायी हो गए कि वो बहुत जल्दी ही अमीर बन गया। जिस चीज में भी हाथ डालता कमाई कमाई होती, पिता का आशीर्वाद था। और अगर कोई पूछता कि भैया तूने तो बड़े पैसे कमा लिए, बोले सब सब मम्मी पापा का आशीर्वाद है, मेरा कुछ नहीं है, सब उनका आशीर्वाद, आज मैं जो कुछ भी हूं वो उनकी बदौलत हूं। एक दिन उसने सोचा, यार मैं जिसमें भी हाथ डालता हूं मेरी कमाई होती है, एक आज मैं एक काम करता हूं, आज मैं परीक्षा लेता हूं अपनी और ये देखता हूं कि मैं ऐसा कोई काम करता हूं जिस काम को साफ तौर पर घाटा दिखाई दे और मैं वो काम करके देखता हूं क्या फिर भी उसमें मुनाफा होता है क्या। तो उसने अपने दोस्त से पूछा कि भाई मैं ऐसा कौन सा काम करूं जिस काम को करने से मुझे घाटा लग जाए। बोले एक काम कर, तेरे जहाज अफ्रीका की तरफ जाते हैं, इस बार तू लौंग भर करके उसमें भेज दे अफ्रीका में, वहां पर खूब पैदाइश होती है लौंग की, तू जब यहां से लौंग इंडिया से लेकर के जाएगा तो अपने आप ही घाटे का सौदा हो जाएगा। उसने कहा चलो अब यही एक परीक्षा ले लेते हैं। उसने जहाज में लौंग भरवाए, निकल पड़ा, सोचा मैं खुद ही जाता हूं इस बार तो। अब जैसे ही वो अफ्रीका के समुद्र तट पर उतरा तो इतने में ही वहां का एक मंत्री अपने कई लोगों को साथ लेकर के समुद्र तट पर कुछ ढूंढ रहा था और सबके हाथ में आटा छानने वाली जाली थी, छलनी। तो सबके हाथ में छलनियां थी और सब लोग छलनी से कुछ करने की कोशिश कर रहे थे। तो उसने पूछा कि भाई साहब आप लोग ये क्या कर रहे हैं, ये छलनियां लेकर के समुद्र के तट पर आप कर क्या रहे हैं? तो मंत्री महोदय ने कहा, भाई दरअसल बात यह है।
कि मेरी कल मैं यहां पर टहलने के लिए आया था और मेरे हाथ से अंगूठी फिसल कर और यहीं कहीं पर गिर गई और मुझे मिल नहीं रही है। वो अंगूठी मुझे मेरे गुरुजी ने आशीर्वाद के रूप में दी थी, उस अंगूठी के कारण ही मैं मंत्री पद तक पहुंच पाया हूं। तो मुझे लगता है कि अगर वो अंगूठी चली गई तो मेरा मंत्री पद भी, मिनिस्ट्री भी मेरी चली जाएगी, इसलिए मैं उस अंगूठी को ढूंढ रहा हूं। उसने कहा कि अच्छा, सब लोग अंगूठी ढूंढ रहे हैं। तो पूछा कि भाई गिरी कहां होगी? बोले ये तो पता नहीं है। तो बोले कि ठीक है। अब वो वहां पर झुका मंत्री को प्रणाम करने के लिए, जैसे ही झुका तो जैसे ही झुका, वो तो घाटे का धंधा करने के लिए निकला था, जैसे ही झुका कि इतने में ही उसका पांव फिसला और वो वहीं पर ही धड़ाम से नीचे गिर पड़ा। लेकिन जब वापस उठा तो उसके हाथ में मिट्टी भी थी और मिट्टी के साथ में वो क्या थी, वो अंगूठी भी थी। उसने मंत्री के हाथ में सौंपी कि क्या यही आपकी अंगूठी है? उसने कहा thank you thank you thank you, तीन बार धन्यवाद दिया। बोले यही अंगूठी है, हम तीन घंटा से इसी की मशक्कत करें ढूंढने के लिए और तूने ये अंगूठी ऐसी झुक के निकाल ली। बोले सब पिता का आशीर्वाद है, सब पिता का आशीर्वाद। वो चौंक पड़ा, ओ तो मैं अफ्रीका आ गया तब भी मेरे मम्मी पापा की दुआ मेरा साथ दे रही है। उसने पूछा तुम यहाँ किस लिए आए? बोले लौंग बेचने के लिए आए हूँ। बोले हंसा, बोले भाई लौंग बेचने आए, लौंग की तो यहाँ पर इतनी खेती होती है कि हम यहाँ से इंडिया में भेजते हैं और तू इंडिया से यहाँ पर लौंग लेकर के आया है। बोले सब आया तो लौंग लेकर के ही हूँ, पर तूने मेरी अंगूठी ढूंढ के निकाली है, इसलिए मेरे लिए तो तेरा हर लौंग एक बहुमूल्य रत्न के समान है। और वहां पर भी वो लौंग उस मंत्री के कारण दुगुना और तिगुना भाव में खरीद लिए गए। और तब उसने कहा ओहो, आज समझ में आई बात कि चाहे मैं घाटे में हाथ डालूं या मुनाफे में, जिन पर माँ बाप का हाथ है, माँ बाप का आशीर्वाद है, उनके लिए तो हमेशा मुनाफा ही, उनके लिए तो हमेशा मुनाफा ही मुनाफा है। इसलिए कहता हूं माता पिता को प्रणाम करो। ये हमें इमोशनल के रूप में एक गुड हैबिट हो जाएगी, भावनात्मक रूप से हमें ऊंचा उठाने के लिए गुड हैबिट है, माता पिता को प्रणाम करो। नंबर एक, अब इमोशंस पर काम कर रहा हूं तो पहला है माता पिता को प्रणाम करो। दूसरा है घर में सब लोग साथ में बैठकर एक बार खाना अवश्य खाओ। 24 घंटे में एक समय भोजन तो ऐसा जरूर करो कि घर के सब लोग साथ में बैठकर के खाना खाएं। इसका परिणाम यह होगा कि भावनाएं हमारी बड़ी उज्जवल बनेगी, एक दूसरे के प्रति प्रेम और मोहब्बत जगेगा। एक बहन ने कहा कि हम लोग, मैं, मेरी बेटियां, हम लोग सब साथ में बैठकर खाना खाते हैं। मैं कहता हूं हर घर में यह नियम लागू करो कि हम 24 घंटा में एक समय तो सब लोग साथ में बैठकर के खाना खाएंगे। देखो, हम दो भाई हैं, तीन संतजन हैं, तीनों साथ में बैठकर खाना खाते हैं।
कभी मेरे छोटे मुनि जी ने कहा था कि साहब मैं साधना में बैठ रहा हूँ एक महीने के लिए, तो मैं अपना आहार ऊपर ही कर लूँ, अर्थात मैं मेरी गोचरी, मैं मेरी आहारचर्या अलग से कर लूँ। तो मैंने उनसे कहा, मैंने कहा बेटा साधना भले ही अलग बैठ कर कर लो, पर खाना तो एक साथ बैठ करके खाओ। अगर जब हमने खाना खाना भी अगर साथ में छोड़ दिया, फिर आपसी प्रेम और सद्भाव तो हमारा समाप्त हो जाएगा। इसलिए मैं कहूंगा साथ में बैठकर खाना खाओ। मेरा तो नियम है। मेरे भाई ललित प्रभु जी वो भोजन चूरते हैं और मैं भोग लगाता हूं। महीने में तीस दिन पहली जो रोटी खाएंगे वो रोटी जिसमें सब्जी, वो सब्जी जिसमें रोटी चूरी जा सकती है, वो रोटी वो चूरते हैं और फिर हम लोग बैठ करके खाना खाते हैं। अब मैं आपको कैसे बताऊं उस भोजन का क्या स्वाद और क्या आनंद होता है, जहां एक भाई रोटी चूरता है और दूसरा भाई खाना खाता है। मैं कहूँ ये, ये सुख लो, ये गुड हैबिट अपने जीवन में डालो। घर में सब लोग साथ में बैठकर खाना खाएं। कभी एक बार ही सही अपने हाथों से रोटी चूर करके अपनी मम्मी को, भले छाछ रोटी चूर देना, दूध रोटी चूर देना, और चूर करके वो अपने हाथ से मम्मी को खिला देना। मम्मी को धरती पर वो सुख मिल जाएगा जो मरने के बाद किसी व्यक्ति को स्वर्ग में मिला करता है, वो बेटे से मिल जाएगा। रोटी चूरी और अपनी मम्मी को प्रेम से खिलाई। ये सुख लो, भोजन करो, साथ में बैठकर भोजन करो। संबोधि धाम के मंत्री थे महेंद्र जी लोढ़ा। अब उनका स्वर्गवास हो गया, पर मैं इस प्रसंग पर उन्हें याद कर रहा हूं। उनका नियम था, बड़े व्यस्त व्यक्ति थे, शहर की पचास संस्थाओं को संभालते थे, पर उनका नियम था कि दोपहर का भोजन तो घर के समस्त लोग साथ में बैठकर ही खाना खाएंगे। अब आप सुनकर ताज्जुब करेंगे, बारह बजे वो जहां पर भी बैठे हैं, चाहे दुकान पर बैठे हैं, चाहे अपनी ऑफिस में बैठे हैं या किसी संस्था की मीटिंग में बैठे हैं, बारह बजकर पांच मिनट होते ही वो उस मीटिंग से खड़े हो जाएंगे। कोई कहेगा सब अभी जरूरी निर्णय करना है, आप दस मिनट बैठ जाइए। बोले मेरे घर में हम जो साथ खाना खाते हैं उससे ज़्यादा जरूरी है मीटिंग का निर्णय नहीं है। मैं तो बारह पाँच होते ही खड़ा हो जाता हूं। और वो नहीं खड़े होते अकेले, उनका बेटा अपनी फैक्ट्री से रवाना होता है, बहू अगर वो सीए थी वो वहां से रवाना हो जाती है। घर का नियम है दोपहर का एक समय का खाना वो लोग साथ में बैठ करके हम खाते हैं। बोले ऐसा पैसा कमा करके भी क्या कर लेंगे जहां हम लोग साथ में बैठकर दस मिनट बात भी ना कर सके, साथ में बैठकर खाना भी ना खा सके, वैसा हमें पैसा कमा के कर भी क्या लेना है।
भाई लोग पैसा कमाते हैं और पैसा कमाने के लिए झूठ सांच करते हैं। मैं कहता हूं भाई झूठ सांच करने की जरूरत नहीं है, ऐसा पैसा कमा के भी क्या कर लोगे जिसके लिए तुझे दस पाप करने पड़ते हो। पुण्य का पैसा कमाओ ना, तो पुण्य में ही भोजन करो, घर में सब लोग साथ में बैठकर खाना खाओ। अगर किसी को लगता है कि वो भाई भाई अलग हो गए, एक माँ की तीन संतानें थी, तीनों अलग अलग हो गए, तो मैं कहूंगा महीने में एक दिन ही सही है कि हमारे महीने का पहला रविवार हम एक नंबर वाले भाई साहब के यहाँ सब लोग बैठ कर खाना खाएंगे। दूसरे महीने में पहले संडे को हम दूसरे नंबर वाले भाई साहब के यहाँ, और तीसरे महीने में पहले संडे को हम तीसरे वाले भाई साहब के यहाँ पर साथ में बैठ करके खाना खाएंगे। भाई दीवारें भले अलग अलग कर लो, पर अपना प्रेम तो अलग मत होने दो, अपना खून तो अलग मत होने दो। साथ में कभी बैठोगे ही नहीं तो खून एक कैसे होगा? साथ में बैठो, प्रेम बढ़ेगा। वो आपके कुछ घर ऐसे होते हैं, अभी भी हैं बहुत सारे घर, उनसे पूछता हूँ साहब आपके बच्चे कितने हैं, तो कहते हैं साहब छः। मैं चौंकता हूँ, भाई साहब छह बच्चे, आपके सामने दो ही दिख रहे हैं। बोले साहब ये दो हमारे हैं और बाकी चार मेरे बाकी वाले दो भाइयों के दो दो संतानें हैं। ये जो छह बच्चे हैं मेरे, ये जो लाइन जो कही है, इसमें बहुत बड़ा इमोशंस छिपा हुआ है, इसमें बहुत बड़ी भावनाएं छिपी हुई है कि एक घर की महिला अपने कितने बच्चे कह रही है, छह। और अगर प्रेम नहीं होगा और पूछेंगे भाई कितने बच्चे हैं, दो बच्चे हैं, तो मैं कहूँगा भाई ये किसका है? बोले नहीं ये मेरा नहीं है, ये तो मेरी देरानी का है। दूरी हमें दूर करती है और करीबी हमें एक दूसरे के करीब लाती है। इसलिए कहता हूँ साथ में बैठकर खाना खाओ। तो इमोशंस को अच्छा रखने के लिए इमोशनली Good habits अपने भीतर डालो। सुबह उठकर माता पिता को प्रणाम करो, साथ में खाना खाओ और जिंदगी में दो अच्छे दोस्त जरूर रखो। वो दोस्त जो हमारे दोषों को अस्त करे। अगर आप विद्यार्थी हैं तो मैं कहूंगा ऐसे आदमी को दोस्त बनाना जो क्लास में नंबर वन है, जिसका करेक्टर, जिसके चरित्र का प्रमाण पत्र पर प्रिंसिपल ने लिखा है वेरी गुड, और जो मार्क्स लेकर आता है तो भी लिखा जाता है वेरी गुड। ऐसे बच्चे को अपना दोस्त बनाना, ऐसे बच्चे को अपना दोस्त बनाओगे तो तुम्हारा भी सूर्योदय होगा। बदमाशी करने वाले, शैतानी करने वाले, गुंडागर्दी करने वाले बच्चे को अगर अपना दोस्त बना लिया तो तो गई भैंस पानी में तेरी, तो तेरा भाग्योदय नहीं होगा, तेरा सूर्यास्त ही होगा। तो ऐसे बच्चों को अपने दोस्त बनाओ जो हमारा सूर्योदय करने में, हमारा भाग्योदय करने में हमारी मदद करे। आप अगर बड़े लोग हैं तो मैं कहूँगा ऐसे लोगों को दोस्त बनाओ। अमीर है, मदद करता है, सामाजिक प्रतिष्ठा है, जिसके साथ आप जाकर बैठेंगे तो आपका गौरव भी बढ़ता है, तो ऐसे व्यक्ति को अपना दोस्त बनाओ। दोस्त नहीं है तो कोई दिक्कत नहीं, पर गलत दोस्त के साथ जीने की बजाय तो बिना दोस्त के जीना कहीं ज्यादा अच्छा है। दोस्त शब्द का अर्थ होता है जो हमारे दोषों को अस्त कर दे, उसका नाम दोस्त। सब बोलो, दोस्त किसे कहते हैं? जो हमारे दोषों को अस्त कर दे उसका नाम दोस्त। मित्र किसे कहते हैं? जो हमारे मन को भा जाए उसका नाम मित्र। जो हमारे मन तक को भी संवार दे उसका नाम होता है मित्र। जरा बताओ कि जो लोग शराब पीते हैं उनको किसने सिखाया है? दोस्तों ने नहीं, गलत दोस्तों ने। ये मत कहो दोस्तों ने, किसने सिखाया? गलत दोस्तों ने। जो गुटखा खाते हैं मम्मी पापा ने सिखाया। गुटखा खाना किसने सिखाया? मम्मी पापा ने, टीचर ने, गुरु ने, गलत दोस्तों ने। अपराध करना किसने सिखाया? गलत दोस्तों ने। ये जितने जेल में लोग भरे पड़े हैं ना, ये किसका परिणाम है? ये गलत संगत का, ये गलत दोस्ती का परिणाम है ये। इसलिए जैसे कोई व्यक्ति अपने लिए पत्नी लेकर आता है तो कितनी छानबीन करता है, और जैसे कोई लड़की के लिए उनके माता-पिता वर की तलाश करते हैं तो कितनी छानबीन करते हैं, उतनी छानबीन अपने जीवन में दोस्त को बनाते समय कीजिए, क्योंकि दोस्त हमारे जीवन को प्रभावित करता है। हम प्राइवेट बातें मम्मी पापा को नहीं कहते, पर अपने दोस्त के साथ तो शेयर कर ही लेते हैं। इसलिए अपना दोस्त ऐसा होना चाहिए जो हमारा भाग्योदय करने में हमारी मदद करे। भाई दोस्त तो दुर्योधन को भी मिले थे और दोस्त तो अर्जुन को भी मिले थे। दुर्योधन को मिला दोस्त आंख बंद करके चलता था, और अर्जुन को मिला दोस्त सोए लोगों को भी आंख खोलने में समर्थ था। तो कृष्ण जैसे दोस्त मिले तो सौ दोस्त बनाओ, वरना बिना दोस्त के ही रह जाओ। मुझे ऐसा लगता है कि दोस्त जिंदगी में होना चाहिए, मित्र होने चाहिए, बस उसकी क्वालिटी पर जरूर ध्यान दो जो हमारी भावनाओं को ऊंचा उठाए। अब अंतिम बात कह रहा हूं और वो है spiritual good habits, physical, mental, इमोशनल एंड स्पिरिचुअल। आध्यात्मिक रूप से हमारे भीतर कुछ अच्छी आदतें जरूर होनी चाहिए जो हमें अंदर से ऊंचा उठाए, हमारी आत्मा के स्तर को जो ऊंचा उठाए, ऐसी आदतें हमारे भीतर जरूर होनी चाहिए। जैसे कि हम प्रतिदिन सुबह चाहे 20 मिनट ही सही, 10 मिनट ही सही, 5 मिनट ही सही मेडिटेशन जरूर करें, क्योंकि मेडिटेशन करने से हमारा माइंड बैलेंस होता है। मन में जो उद्वेग पैदा होते हैं, विकार पैदा होते हैं, उत्तेजनाएं पैदा होती हैं, मेडिटेशन करने से वो शांत होती है। यह भी एक अभ्यास है। जैसे एबीसीडी लिखना बच्चे के लिए एक अभ्यास है, वैसे ही मेडिटेशन करना एक अभ्यास है। बस अकेले में जाकर बैठ जाओ 10 मिनट तक, बगल में कोई भी एक छोटा सा मध्यम संगीत चला दो और आती जाती सांसों पर अवेयरनेस साधो, सांसों के साथ जुड़ो, सांसों के साथ बने रहो। लगभग 10 मिनट, 15 मिनट, 20 मिनट, जितना आपका मन माने टाइम हो, 10 मिनट 20 मिनट में भी हमारा माइंड अंदर से बैलेंस हो जाता है। उसके भीतर जो चंचलता है, उसके भीतर जो जैसे हाईवे पर लगातार वाहन चलते रहते हैं, ऐसे हमारे भीतर भी विचार चलते रहते हैं। पर जैसे एक वक्त आने पर पेड़ के पत्ते भी झड़ जाते हैं, ऐसे ही हमारे अंदर में जो ऊहापोह चल रही है, वो जो तरंगे चल रही है, वो भी सूखे पत्तों की तरह झड़के नीचे गिर जाती हैं और हम अपनी सहज शांत स्थिति में स्थित हो जाते हैं। ये अभ्यास होना चाहिए। यही अभ्यास हमें स्पिरिचुअल बनाता है। रोजाना 5 मिनट ही सही, 10 मिनट ही सही, लेकिन सुप्रीम पावर को जरूर याद करो, जिसे हम हमारी भाषा में प्रार्थना कह देते हैं। जो भी आप उसे नाम दें, लेकिन जैसे हम मोबाइल को चार्ज करते हैं, ऐसे ही अपनी आत्मा को चार्ज कर लो, अपने माइंड को चार्ज कर लो, अपने दिल को चार्ज कर लो। और चार्ज हम किससे करेंगे भाई? इस, इस प्लग में हमने मोबाइल डाला, वो चार्ज होगा। क्यों होगा? क्योंकि उसमें एक पावर चल रहा है। और हम भी जब मेडिटेशन और प्रेयर करते हैं और सुप्रीम पावर से अपने आप को जोड़ते हैं, तो हमारा मोबाइल भी अंदर से चार्ज होता है। हमारा मोबाइल क्या है? हमारा माइंड हमारा मोबाइल है, हमारा कंप्यूटर है, वो चार्ज होता है। हमारी आत्मा चार्ज होती है। आध्यात्मिक रूप से हमारा स्तर ऊंचा उठता है। और दूसरा, पहला है मेडिटेशन करो, दूसरा है प्रेयर करो, और तीसरा है जीवन मूल्यों पर जरूर आस्था रखो, नैतिक मूल्यों पर अवश्य आस्था रखो। किसी भी स्थिति में हमें अपनी नैतिकता को नहीं छोड़ना चाहिए, अपनी मॉरलिटी को हमें कभी नहीं छोड़ना चाहिए। मेरी प्रामाणिकता खंडित हो, ये मेरे लिए शोभा की बात नहीं है। चोरी करके 100 कमाना और बिन चोरी किए 10 कमाना, ज्यादा श्रेष्ठ धन कौन सा है? 10 वाला या 100 वाला?
चलिए मैं बहन जी से पूछता हूँ, बहन जी एक बात बताइए कि आपके हाथ में आपके पति ने सोने की चूड़ी भेंट दी और एक हीरे की चूड़ी भेंट दी, फर्क केवल इतना है, सोने की चूड़ी उनकी मेहनत की है और हीरे की चूड़ी चुराई हुई है। आप कौन सी चूड़ी पसंद करेंगे? हैं? सोने की या हीरे की? सोने की। क्यों? उसमें ईमान है, उसमें मेरे पति की मेहनत की खुशबू है। और जो चुराई हुई है हीरे की चूड़ी, उसमें मेरे पति की चोरी की बदबू है। तो नैतिक मूल्य हमें हमारे साथ रखने चाहिए। इसीलिए भगवान महावीर ने कभी कहा था, हिंसा मत करो, चोरी मत करो, झूठ मत बोलो। ये उनके पांच व्रत रहे हैं। झूठ नहीं बोलना, चोरी नहीं करना, हिंसा नहीं करना, व्यभिचार नहीं करना, व्यसन नहीं करना। तो निष्पाप जीवन का व्यक्ति मालिक बने। एक ऐसा जीवन हमें, हमारे परिवार को, समाज को, दुनिया को जीना चाहिए जिस जीवन के लिए हम कह सके ये एक गुड मैन आदमी है, गोल्डन मैन आदमी है। और ये तभी होगा जब हम हमारे जीवन में Good habits इसे लागू करेंगे, जीवन में बोएंगे। भाई फिर दोहराता हूं, जब खराब आदतें हमारा भविष्य बिगाड़ सकती हैं तो अच्छी आदतें हमारा भविष्य क्यों नहीं सुधार सकती। बी पॉजिटिव लाइफ के प्रति, जीवन के प्रति बी पॉजिटिव होते हुए Good habits अपने जीवन में भी बो और अपने से जुड़े लोगों को भी इस बात के लिए उत्साहित करो, प्रेरित करो। श्री प्रभु शरण।